अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Drop Shipping क्या होता है, E-commerce क्या होता है, इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। मैंने जब ये कोर्स स्टार्ट किया तो मेरे कोर्स पे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिनको Drop Shipping के बारे में नहीं पता, जिनको E-commerce के बारे में नहीं पता। तो मैं बिल्कुल बेसिक से लेकर चल रहा हूँ ताकि कोई भी अगर बेसिक बंदा भी है ना यहाँ पर तो कोर्स में, तो उसको भी कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो Drop Shipping क्या होता है सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं। अब सबसे पहले Drop Shipping को कहते क्या हैं। कस्टमर है, फॉर एग्जाम्पल आपका एक online store है, उसके बाद कस्टमर आपके online store पर आता है, कोई प्रोडक्ट परचेस करता है। अब उस प्रोडक्ट की आपने तस्वीर लगाई हुई है अपने स्टोर पर, लेकिन आपके पास वो फिजिकली प्रोडक्ट नहीं है। आपने क्या किया हुआ है, आपने अपने सप्लायर से बात की हुई कि जब मेरे पास ऑर्डर आएगा तब तुम जो है ना अपने बिहाफ पर, मेरे बिहाफ पर डिलीवर कर देना कस्टमर को। तो ये क्या हुआ, कस्टमर online store पर आया हमारे, उसने हमारी प्रोडक्ट परचेज़ की, उसको नहीं पता कि ये प्रोडक्ट हमारे पास है या नहीं है। अब जैसे ही हमारे पास ऑर्डर रिसीव हुआ, हमने सप्लायर को बोल दिया कि सप्लायर तुम मेरे पास ये ऑर्डर आया है, तुम ये डिलीवर कर दो कस्टमर को इस एड्रेस पे जो कस्टमर ने मुझे दिया है। तो क्या हुआ, online store पर जैसे ही मैंने फॉर एग्जांपल जितनी भी प्रोडक्ट्स लगाई, फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास बजट कम है तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं Drop Shipping से स्टार्ट कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने अपने कोर्स के स्टार्ट में भी बताया था कि आप business को तीस हज़ार से भी पचास हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हो। क्यों, कैसे? आप Drop Shipping पर मॉडल पर जा सकते हो। इस Drop Shipping मॉडल पर क्या होता है, आपकी जो इन्वेस्टमेंट है जो तीस से पचास हज़ार की मैंने बताई है वो सिर्फ मार्केटिंग में लगी है आपके। मीन्स आपने अपने कस्टमर को अपने online store पर लाना है, सिर्फ उसकी कॉस्ट लगेगी आपको। आपकी प्रोडक्ट परचेज हुई, प्रोडक्ट पर कॉस्ट नहीं लगी है आपको। मीन्स क्या हुआ, Drop Shipping में आपकी जो इन्वेस्टमेंट है सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग में लगेगी, फिर उसके बाद जो भी रिटर्न आएगा आपने उसी को फिर मार्केटिंग में लगाना है, इसमें प्रोडक्ट पर इन्वेस्टमेंट नहीं होती। तो बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में Drop Shipping को प्रेफरेंस देते हैं और मैं भी रिकमेंड करता हूं कि अगर आप न्यू भी हो तो आप अपनी स्टार्ट Drop Shipping से करो। बेसिकली Drop Shipping का ये मतलब है। अब आते हैं E-commerce पर, वाइट लेबल पे। E-commerce को हम वाइट लेबल भी कहते हैं, प्राइवेट लेबल भी कहते हैं। लेकिन E-commerce का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल आपके पास आपके online store पर एक कस्टमर आया, कस्टमर ने कोई चीज़ परचेज की, कोई प्रोडक्ट परचेज की। अब उस वो प्रोडक्ट आपके पास फिजिकली अवेलेबल है, तो क्या करा आपने, आपने उस प्रोडक्ट को कस्टमर तक डिलीवर कर दिया। अब इसमें डिफरेंस क्या हुआ, E-commerce में डिफरेंस क्या था और Drop Shipping का डिफरेंस क्या था? E-commerce में आपके पास फिजिकली प्रोडक्ट अवेलेबल थी, लेकिन Drop Shipping में आपके पास फिजिकली प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है। तो मतलब क्या हुआ इसका, E-commerce में आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है प्रोडक्ट्स में भी और मार्केटिंग में भी। लेकिन जब Drop Shipping की बात आती है तो Drop Shipping में आपको सिर्फ मार्केटिंग में इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है, जबकि प्रोडक्ट सप्लायर के पास होती है। आपने सप्लायर से बात की हुई होती है, जब मेरे पास ऑर्डर आएगा तब आप ये डिलीवर कर देना मेरे बिहाफ पर। ये होता है Drop Shipping और E-commerce का डिफरेंस। अब इन्वेस्टमेंट की बात करी जाए तो इन्वेस्टमेंट Drop Shipping में आपको पता है सिर्फ मार्केटिंग में इन्वेस्टमेंट लग रही है, सिर्फ मैं मार्केटिंग कर रहा हूँ, कस्टमर्स को अपने online store पर लेकर आ रहा हूँ। तो क्या हुआ, वहां पर मैं अपना बजट इन्वेस्टमेंट जो है वो मार्केटिंग में लगा रहा हूँ, जबकि E-commerce में वाइट लेबल में या प्राइवेट लेबल में, आगे बताऊंगा आपको डिटेल में कि वाइट लेबल क्या होता है, प्राइवेट लेबल क्या होता है। बस अभी आप इतना समझें कि E-commerce में हम इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट पर भी करते हैं और मार्केटिंग पर भी करते हैं। इन दोनों पर हमारी इन्वेस्टमेंट होती है। E-commerce में हमारे पास कोई आता है स्टोर पर हमारी कोई कस्टमर, तो उसको हम अपना डिलीवर कर देते हैं ये सब चीज़ें। आगे चलते हैं लेकर। अब सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले हम इस business के एडवांटेज डिस्कस कर लेते हैं कि इस business के एडवांटेज क्या है, प्रोज क्या है। सबसे पहला पॉइंट, अपॉर्चुनिटी business मॉडल। ये business मॉडल एक ऐसा मॉडल है जिससे आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। एग्जैक्टली जैसे मैंने बताया आपको, मिनिमम इन्वेस्टमेंट तीस से पैंतीस हजार, पचास हजार की इन्वेस्टमेंट से भी आप इस business को शुरू कर सकते हैं as a drop shipping model. तो ये business एक बहुत ही अपॉर्चुनिटीज मॉडल है और ये business मेरे दोस्त आपको लाखों रुपए कमा के दे सकता है, क्योंकि ये चीज़ मैंने भी अप्लाई की है तो मुझे पता है आपको ये business लाखों रुपए कमा कर दे सकता है। अगर आपकी राइट स्ट्रेटजीज है, सब चीज़ें राइट हैं, तो आप बहुत सारे पैसे इस business से कमा सकते हो with a right little investment. Second point, no inventory management in drop shipping model. यहाँ पर क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया drop shipping में तो हमारी इन्वेस्टमेंट सिर्फ मार्केटिंग पे लग रही है, तो यहाँ पर आपकी जो inventory की जो मैनेजमेंट है और इन्वेस्टमेंट है वो बच जाती है drop shipping मॉडल में। तो ये भी एक एडवांटेज है इस business का। अगर आप drop shipping से स्टार्ट कर रहे हो तो आपकी इन्वेस्टमेंट inventory पर नहीं लगेगी, आपकी इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट ऑफ inventory पर नहीं लगेगी। तो ये भी एक अच्छा मॉडल है। नो लॉजिस्टिक हैंडलिंग। अब इसमें क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल पिकिंग हो गया, पैकिंग हो गया। अब फॉर एग्जांपल आपके पास कोई ऑर्डर आया, मैं बेसिक से लेकर चलता हूँ, कोई आपके पास ऑर्डर आया, आपने उसको कॉलिंग करनी है, फिर उसके बाद पिक करना है, उसके बाद पैक वगैरह करना है, फ्लायर में पैक करना है, बबल रैपिंग करनी है प्रोडक्ट की, देन फिर डिलीवर करना है। वाइट लेबल प्राइवेट लेबल में यही होता है। जबकि drop shipping मॉडल में ये चीज़ें हाइड हो जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने प्रोडक्ट को रैपिंग करना है, फ्लायर पे पैक करना है, ये सब चीज़ें करना है ना, तो ये सब एलिमिनेट हो जाता है। सिर्फ आपका कॉलिंग का इन्वेस्टमेंट लगती है, टाइम की इन्वेस्टमेंट लगती है, आपने सिर्फ कॉलिंग करनी होती है drop shipping मॉडल में। यहाँ पर लॉजिस्टिक हैंडलिंग नहीं होती, मीन्स आपकी कितनी इन्वेस्टमेंट जा रही है, कितनी पैसे जा रहे हैं प्रोडक्ट्स में, ये सब चीज़ें जो है ना इस business में drop shipping मॉडल में एलिमिनेट हो जाती हैं। Exactly. Next point, you can start with low investment thirty thousand to fifty thousand. जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप ये drop shipping मॉडल है ना, ये आप थर्टी थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड में अगर आपके पास बजट है, पैसा है, तो आप इस business को स्टार्ट कर सकते हो with the low of investment. और मेरे दोस्त मैं आपको बताऊं, यकीन बताऊं, अगर आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी सही है ना, जो मैं आपको आने वाली वीडियोस में बताऊंगा, तो आप बहुत सारे यहाँ से पैसे कमा सकते हो, बहुत सारे, एग्जैक्टली बहुत लाखों में कमा सकते हो इस इन्वेस्टमेंट के साथ। क्योंकि पाकिस्तान में business लॉन्च करना, LocalECommerce करना कोई बड़ी बात नहीं है। एग्जैक्टली कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप मुझसे सीख रहे हो ना, तो मैं आपको गारंटी देता हूँ इस कोर्स के आखिर में आप ऐसी ऐसी चीजें सीख जाओगे जो इंटरनेट पे कोई भी नहीं सिखा रहा। ये मैं आपको वादा करता हूँ, आपसे प्रॉमिस करता हूँ। नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं, require less time to manage. अब यहाँ पर अगर आप फॉर एग्जाम्पल drop shipping कर रहे हो तो आपने अपने यहाँ टाइम मार्केटिंग में लगाया, उसके बाद आपके ऑर्डर जनरेट होना शुरू हो गए। अब या तो आप कॉलिंग्स, अब आता है आपका कॉलिंग्स का। कॉलिंग्स फिर आप क्या कहते हैं किसी और से करवा सकते हो या फिर खुद कर सकते हो, या आपके ऊपर है। मींस आपका जो टाइम लगेगा ना वो सिर्फ एड्स बनाने में लगेगा, मार्केटिंग में लगेगा और कॉलिंग में लगेगा drop shipping मॉडल में। जबकि प्राइवेट लेवल में या फिर वाइट लेवल में टाइम ज्यादा लग सकता है। जैसे फिर आप बंदे भी रख सकते हो, ये आपके ऊपर है। उसके बाद पैकेजिंग वगैरह में, प्रोडक्ट्स लाने में, ये सब इस जगह पे आपका टाइम लग सकता है। लेकिन Drop Shipping मॉडल में जो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ एट स्टार्ट, आप इजीली मैनेज कर सकते हो टाइम। बेस्ट फॉर इंट्रोवर्ट्स। अब फॉर एग्जांपल आप इंट्रोवर्ट हो तो ये business आपके लिए बेस्ट है। आप एक्सट्रोवर्ट भी हो तब भी आप इस business को बिल्ड कर सकते हो। जो लेकिन जो इंट्रोवर्ट है, जो business नहीं बिल्ड कर पाते, जो सिर्फ जॉब ही करते रहते हैं, उनके लिए भी ये business बहुत आसान है और काफ़ी ईजिली वो इस business को बिल्ड कर सकते हैं। Second last point, easy competitor analysis. इसमें इस business में कॉम्पिटिटर एनालिसिस जो है ना वो आप काफ़ी तौर पर ईजिली कर सकते हो। ये मैं आपको बताऊंगा, इस कोर्स में ही बताऊंगा कि आप कैसे कॉम्पिटिटर एनालिसिस वगैरह कर सकते हो इन के जरिए इस business में। Next point, better than any other business model available nowadays, money making machine. अब इस पॉइंट को मैं डिस्कस करता हूँ। बेसिकली ये जो business मॉडल है ना, इस दौर में अभी जो दौर चल रहा है, ये business बहुत ही ग्रो कर रहा है, आहिस्ता आहिस्ता ग्रो कर रहा है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल दूं, दो इंसान है, एक इंसान अभी इस business को ज्वाइन कर रहा है और दूसरा इंसान तीन साल बाद या दो साल बाद इस business को ज्वाइन करेगा। अगर जो इंसान अभी इस business को ज्वाइन कर रहा है ना, इस business से पैसे कमाना शुरू कर रहा है, चाहे वो अभी लॉस में भी हो, लेकिन वो दो से तीन साल बाद वो करोड़ों कमा रहा होगा इस business से, करोड़ों। क्यों? क्योंकि उसने उसका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा। जबकि जो नया बंदा होगा दो तीन साल बाद, वो इस business से बहुत स्लो स्लो ग्रो करेगा और उसमें कॉम्पिटिशन भी बढ़ जाएगा। अभी इस business में बहुत कम कॉम्पिटिशन है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इस business में बहुत सारा कॉम्पिटिशन बढ़ने वाला है। और इस business को मैं मनी मेकिंग मशीन भी कहता हूँ, मीन्स ये पैसा कमाने वाली मशीन है। आप फॉर एग्जाम्पल इन्वेस्टमेंट करते हो किसी भी चीज़ में, मैं एग्जाम्पल देता हूँ, रियल एस्टेट में करते हो, कोई चीज़ में करते हो, किसी चीज़ में करते हो ना, तो आपका इन्वेस्टमेंट टू एक्स टाइम बढ़ता है, थ्री एक्स टाइम बढ़ता है। जबकि इस business में आपका इन्वेस्टमेंट टेन एक्स भी बढ़ता है, ट्वेंटी एक्स भी बढ़ता है और फिफ्टी एक्स, हंड्रेड एक्स भी बढ़ता है अगर आपको राइट स्ट्रेटजीज पता है। ये एक पैसा बनाने वाली मशीन है। मैं सही बताऊं, ये business local e commerce, drop shipping, private label, white label, ये पैसा बनाने वाली मशीन है। अगर आपको स्ट्रेटजीज पता है ना, तो आप इस business में लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हो। क्योंकि मैंने कमाए हैं, मुझे पता है कैसे इस business को बिल्ड करते हैं, कैसे इस business को स्केल करते हैं, तो मैं आपको सिखा सकता हूं। और ये मैं आपको बता रहा हूं कि आप इस कोर्स के एंड में आप बहुत ही मुझे दुआएं दोगे। ये मुझे यकीन है अपने आप पर और आप पर भी यकीन है, क्योंकि मुझे पता है कि आप इस कोर्स में सीख कर बहुत चीज़ें अप्लाई करोगे और अच्छे रिजल्ट जनरेट कर पाओगे। आगे लेकर चलते हैं इस वीडियो को। अब जाहिर सी बात है, बहुत से business के एडवांटेज के साथ साथ कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं, तो वो भी मैं आपको स्टार्ट में बताने जा रहा हूँ ताकि आपको मसला ना हो आगे। पहला डिसएडवांटेज, पहला कॉन्स, सप्लायर इशू। सप्लायर, अब यहाँ पे ये होता है कि फॉर एग्जांपल आपको कोई ट्रेंडिंग प्रोडक्ट मिल गई, अब सप्लायर को ढूंढने में काफ़ी टाइम लगता है। फॉर एग्जांपल सप्लायर ढूंढने में जो है ना आपको कम से कम दो से तीन दिन ऐसे ही लग जाता है। कोई सप्लायर के पास कभी आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है, कभी कुछ मसला होता है, कभी कुछ मसला होता है, business से तो इशू आते हैं। लेकिन इसका भी सॉल्यूशन मैंने निकाला है। इसका सॉल्यूशन भी मैं इस कोर्स के एंड में आपको सप्लायर की लिस्ट दूंगा, सप्लायर की कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा और सप्लायर के रेफरेंस भी दूंगा कि आप स्टार्ट में Drop Shipping भी कर सकते हो उनके साथ, उसके बाद आप प्रोडक्ट्स भी इनसे मंगवा सकते हो। ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, ये मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर रेफरेंस दूंगा, तो ये इशू मैं अपने तौर पर आपका सॉल्व कर दूंगा, तो इसमें टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। सेकंड प्रॉब्लम, स्टॉक इशू। अब फॉर एग्जाम्पल आपने किसी प्रोडक्ट पर मार्केटिंग करना शुरू की, बहुत सारे ऑर्डर्स आ गए, आपकी क्वांटिटी चालीस है, सिर्फ आपने फॉर एग्जांपल आपके पास चालीस पीस पड़े हुए हैं, तो आपके पास चालीस नहीं सौ ऑर्डर आ गए, और सौ ऑर्डर लेना कोई बड़ी बात नहीं है LocalECommerce में, तो इतनी बड़ी बात नहीं है। तो अगर फॉर एग्जांपल आपके पास कोई ज़्यादा ऑर्डर्स आ गए तो आप क्या कर सकते हो, आप फिर थोड़ा इशू ये आ सकता है कि आपके पास स्टॉक आउट ऑफ स्टॉक हो सकते हो, लेकिन जो आपके पास ऑर्डर आया है उसको तो आपने डिस्पैच कराना है ना, उसको तो आपने डिलीवर करवाना है कॉल करके कस्टमर को, तो आप उसमें फिर Drop Shipping वगैरह कर सकते हो, बहुत सी चीज़ें कर सकते हो। इसका सॉल्यूशन भी मैंने आगे बताया हुआ है, तो इसमें भी टेंशन लेने की कोई बात नहीं। ये सब चीज़ें जो जो इशू आ रहे हैं ना, उन सब के सॉल्यूशन मैं कोशिश करूंगा, अपना बेस्ट दूंगा कि आपको सॉल्व करके दूँ, उनका सॉल्यूशन आपको मैं इस कोर्स के अंदर ही दे दूँ। तीसरा पॉइंट, रिटर्न इशू। अब इसमें यह होता है कि रिटर्न इशू भी आता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कोई प्रोडक्ट डिलीवर करवाया कस्टमर को, अब कस्टमर ने कोई मना कर दिया, कस्टमर ओपन करवाना चाह रहा है पार्सल, बहुत से इशू, इशू आते हैं, रिटर्न आते हैं, लेकिन इसका भी सॉल्यूशन मैंने आपको दिया है। रिटर्न आएंगे, रिटर्न ना मैं रोक सकता हूँ, ना आप रोक सकते हो, ना कोई भी नहीं रोक सकता। जो भी इस business को बिल्ड कर रहा है ना, उसके रिटर्न आएंगे ही आएंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि सौ ऑर्डर उसने डिलीवर करे और सौ के सौ डिलीवर हो गए, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। लेकिन इसका भी मैं सॉल्यूशन आपको बताऊंगा, मैं आपको एक ऐसा फॉर्मूला बताऊंगा आपने प्रॉफिट मार्जिन को बढ़ाने का कि अगर आपका फिफ्टी परसेंट भी रिटर्न्स आ रहे हैं ना, तब भी आप प्रॉफिट में हो। फॉर एग्जाम्पल आपके सौ ऑर्डर्स आए और आपने सौ ऑर्डर डिलीवर करे, जिसमें से अगर पचास भी रिटर्न आ गए तब भी आप अपने प्रॉफिट में होगे। ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। इस बात की आपने कोई टेंशन नहीं लेनी, इस बात को भी मैं अपने कोर्स में सॉल्यूशन इसका प्रोवाइड करूंगा। नेक्स्ट पॉइंट, कुरियर इशू। अब कुरियर इशू ये होता है, फॉर एग्जांपल आपने कुरियर के साथ जैसे लेपर्ड्स हो गया, ब्लू एक्स हो गया, आपने इसके साथ अपना काम करना शुरू किया, अब ये डिलीवरी में टाइम ले रहा है, बहुत सारे इशू हो रहे हैं, तो ये इशू भी मैं कोशिश करूंगा इस कोर्स में रिजॉल्व करूं, जितना हो सकता है मैं सारे इशू कोशिश करूंगा रिजॉल्व करने की। लेकिन फिर भी आपको इश्यूज आएंगे तो कोई इशू की बात नहीं है, business में इशू आते हैं, आपने उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है ताकि आप ज्यादा से ज्यादा ग्रो कर पाओ। Second last point, account suspension issue. मैं इस कोर्स में अकाउंट सस्पेंशन इशू के तरीके भी बताऊंगा कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपका अकाउंट सस्पेंशन इशू कुछ हो जाता है, मसला कुछ भी मसला हो जाता है, तो आप उसको कैसे रिकवर कर सकते हो, कैसे उसका सॉल्यूशन निकाल सकते हो। अकाउंट सस्पेंशन इशू भी आते हैं और मोस्टली फेसबुक में रिस्ट्रिक्शंस भी आ जाती हैं, तो उसको सॉल्व करने का तरीका भी बताऊंगा मैं आपको। Business सेटअप टेक्स टाइम। अब मैंने बहुत से लोगों को देखा है जब वो business को स्टार्ट करते हैं तो पांच दिन बाद, दस दिन बाद देखते हैं यार मेरा business ही ग्रो नहीं हो रहा, मेरा प्रॉफिट ही नहीं आ रहा, इतना इतना टाइम हो गया, पांच दिन हो गए, दस दिन हो गए। लेकिन मेरे भाई बहुत से लोग ये भूल जाते हैं कि ये business है, अगर business में टाइम नहीं लगेगा तो आप कैसे ग्रो करोगे। Business में, हर business में टाइम लगता है। वो कहते हैं ना कि स्टार्ट में business छोटा छोटा ग्रो करता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अगर आप business में कंसिस्टेंट रहोगे और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते रहोगे जो आपके साथ हो रही है, तो आप इस business में एक्सपोनेंशियली ग्रो करोगे। तो business सेटअप टेक्स टाइम। कभी भी ये मत सोचना कि यार मैंने सिर्फ पांच दिन स्टार्ट किया है, एक महीना हो गया मुझे स्टार्ट करे हुए, कुछ भी प्रॉफिट वगैरह नहीं बन रहा। हो सकता है स्टार्ट में आपका प्रॉफिट ना बने, लेकिन अगर आप उस business में कंसिस्टेंट रहोगे ना तो आई गारंटीड आप बहुत सारे पैसे कमाओगे और आप इस business में ग्रो करोगे और कुछ टाइम बाद आप दूसरों के लिए भी मिसाल बनोगे अगर आप इस business में कंसिस्टेंट रहोगे। तो मेरे दोस्त, ये मेरी बात याद रखना कि आपने इस business में कंसिस्टेंट रहना है। हो सकता है स्टार्ट में कोई प्रॉफिट ना बने, लेकिन आपने इस business को छोड़ना नहीं है। गलतियों से सीखना है, अपनी गलतियों से सीखना है, दूसरों की गलतियों से सीखना है, ताकि आप इस business में ग्रो करो और आप इस business में कामयाब हो पाओ। जैसे मैं पैसे कमा रहा हूँ, मैं आपको सारे तरीके बताऊंगा और आप भी इंशाअल्लाह, मैं, मेरा आपसे वादा है, अगर आप मेहनत करने वाले बंदे हो ना तो आप भी मुझसे ज़्यादा पैसे कमा सकते हो, ये मेरा आपसे वादा है। आगे लेकर चलते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं फ्रीलांसिंग अपॉर्चुनिटीज। फॉर एग्जांपल, कुछ लोग कहते हैं सर हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, हम पैसे नहीं लगा सकते, हमारे पास बीस हज़ार रुपये भी नहीं है, दस हज़ार रुपये भी नहीं है इन्वेस्टमेंट लगाने के लिए। तो उनके लिए भी मैंने सोल्यूशन बताया कि आप अपना जो करियर की शुरुआत है ना, आप अपने पैसे कमाने की शुरुआत है, आप सर्विसेज से भी कर सकते हो, फ्रीलांसिंग से भी कर सकते हो, मीन्स किसी को दूसरों को सर्विस भी दे सकते हो। और ये बिल्कुल एग्जैक्ट कहानी मेरी है। जब मैंने अपनी ऑनलाइन अर्निंग की शुरुआत करी थी ना, आई मैं आपको बताऊं, मेरे पास पाँच हज़ार रुपये भी नहीं थे, मेरे पास दस हज़ार रुपये भी नहीं थे कि मैं किसी business में इन्वेस्ट कर सकूं, लेकिन मेरा माइंडसेट था कि मुझे business करना है। तो मैंने क्या किया, मैंने अपना जो करियर की शुरुआत है ना, मैंने सर्विसेज से शुरू की, सर्विसेज बेचना शुरू की, तो उससे मैंने कुछ पैसे कमाए और पैसे अर्न करना शुरू किए और लाखों रुपए कमाए सर्विसेज बेचकर। Then फिर उसको मैंने अपने business में लगाया, E-commerce में लगाया, Drop Shipping में लगाया और इन सब चीज़ों में लगाया, ताकि मुझे पता है, ताकि मेरा पैसा ग्रो हो। तो ये मैं आपको भी बता रहा हूँ कि फ्रीलांसिंग अपॉर्चुनिटीज कौन कौन सी हैं। Facebook ad service, TikTok ad service, product research, supplier hunting, store creation services, store optimization, business setup services, influencer supply, TikTok account creation, UGC creative services, logistic services, sourcing services. ये सब चीजें मैं आपको इस कोर्स में बताने वाला हूं और I guaranteed आप इस एक स्किल, कोई भी एक स्किल पकड़ कर भी आप लाखों रुपए कमा सकते हो सर्विसेज से भी। क्योंकि मैं भी काम कर रहा हूँ फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे, मैं अपवर्क पे हूँ, मैं फाइवर पे हूँ, अभी भी मैं काम कर रहा हूँ, मेरे क्लाइंट्स काम कर रहे हैं, मेरी टीम काम कर रही है पूरी, तो मुझे पता है कितना इसका स्कोप है। मैंने भी अपनी करियर की शुरुआत सर्विसेज से ही करी है। तो आप भी अगर आप BusinessOpportunity business में नहीं कर सकते इन्वेस्ट, तो आप सर्विसेज शुरुआत करो, कोई इनमें से एक स्किल भी पकड़ लो। मैं ये सारे स्किल्स आपको सिखाऊंगा इस कोर्स में और इतना सिखाऊंगा कि आप यकीनन एक स्किल को भी पकड़ लो ना, आप उसमें एक्सपर्ट हो जाओगे और आप उसमें बेहतरीन कर सकते हो। ये सब चीज़ें, ये सब सर्विस इस कोर्स के एंड के बाद आप ये सब स्किल सीख जाओगे और ये स्किल सीखने के बाद आप दूसरों को भी ये सर्विस दे सकते हो। इस वीडियोस में और इस कोर्स में मैं आपको एक एक चीज़ सिखाऊंगा, इतनी चीज़ें आपको डिलीवर कर दूंगा, इतनी चीज़ें आपको डिलीवर कर दूंगा कि आप यकीनन ये कहोगे सर आपने बहुत कुछ सिखाया है, आपने बहुत कुछ सिखाया है। और ये मेरा मोटिव भी है, ये मेरी इंटेंशन भी है कि मैं आपको इतना कुछ दे दूं कि जो मुश्किलें मुझे आई हैं ना, जो तकलीफें मुझे आई हैं, मैं आपको वो ना होने दूं। क्योंकि मुझे पता है यार, जब मुश्किलें आती हैं, तकलीफें आती हैं, जब पैसे नहीं होते ना जेब में, तो क्या फीलिंग होती है। कोई चीज़ आपको लेनी है, कोई पसंद की चीज़ आपको खरीदनी है, लेकिन जेब में उस चीज़ को खरीदने के लिए आपके पास पैसे नहीं है। I know what feeling is it's like, कैसी फीलिंग होती है वो। आप बेफिक्र रहो, इंशाल्लाह इस कोर्स में मैं बहुत कुछ सिखाने वाला हूँ। आप अगर business के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आप फ्रीलांसिंग अपॉर्चुनिटीज, काफ़ी फ्रीलांसिंग अपॉर्चुनिटी से ही सर्विसेज से पैसे कमा सकते हो। And the last some facts बताने जा रहा हूँ मैं। मेरे पास जब मैंने अभी कोर्स स्टार्ट किया, मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स की क्वेरीज वगैरह आ रही है, क्वेश्चंस वगैरह आ रहे हैं, तो उन क्वेश्चंस को मैंने समराइज किया है और उन क्वेश्चंस के मैंने जवाब देने की कोशिश की है। कुछ क्वेश्चन स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे कि sir if I lose money in drop shipping what will be the next step for me. एक स्टूडेंट का मेरे पास सवाल आया मेरे चैट पर, सर अगर मैं इस Drop Shipping के मॉडल में मैं अपने पैसे को लूज कर देता हूँ तो मैं कैसे, मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा और मैं कैसे रिकवर करूंगा। मैं उसको ये जवाब देना चाहता हूँ कि सर आप जो भी आप अपने पैसे लगा रहे हो ना, सबसे पहले तो आपकी मैंने आपको मैंने बोला है कि आप लीस्ट इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट करो, बीस हज़ार से तीस हज़ार से पचास हज़ार से स्टार्ट करो। तो अगर आप अपना पैसा डुबो भी देते हो ना, पहली बात तो ये है कि आपका पूरा पैसा नहीं डूबेगा और मैं डूबने भी नहीं दूंगा। मैं आपको ऐसी स्ट्रेटजीज बताऊंगा कि अगर आपका पैसा डूब भी रहा है, फॉर एग्जांपल दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये डूब भी सकता है, लेकिन उसके बाद मैं आपको ऐसी स्ट्रेटजीज बताऊंगा कि आप वो पैसे भी रिकवर कर लोगे। तो यहाँ पर पैसा रिकवर करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप इजिली रिकवर कर सकते हो। इसलिए टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। अगर आप अपना business मॉडल स्टार्ट कर रहे हो ना, पाकिस्तान में LocalECommerce कर रहे हो, लोकल Drop Shipping कर रहे हो, तो आप अपना पैसा रिकवर ईजिली कर सकते हो। वो मैं आपको स्ट्रेटजी इस पूरे कोर्स में बताने जा रहा हूँ। Second point, I am weak in English, can I do? Yes, in local market you can. आप अगर पाकिस्तान में काम कर रहे हो, आप अगर LocalECommerce कर रहे हो, लोकल Drop Shipping कर रहे हो, तो पाकिस्तान में तो लोग उर्दू में भी बात करते हैं, तो आप उर्दू में भी बात कर सकते हो। इंग्लिश में तो बहुत कम लोग बात करते हैं, तो आप उर्दू में भी बात कर सकते हो। बस ये है, आपको उर्दू आनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत से लोग, ज़्यादातर लोग उर्दू ही बोलते हैं। तो आपको अगर आप किसी भी ज़बान में बातें करते हो, उर्दू आनी चाहिए, तो आप ईजिली इस business को बिल्ड कर सकते हो। Third point, can I do with my cell phone? You can do with your laptop और पीसी। आप अपने सेलफोन से जाहिर सी बात है ना इतनी चीज़ें नहीं कर सकते, जैसे मैं स्टोर क्रिएशन सिखाऊंगा आपको, मार्केटिंग सिखाऊंगा, एड चलाना सिखाऊंगा, business मैनेजर सिखाऊंगा, तो आप सेलफोन से तो नहीं कर सकते। आपको लैपटॉप या पीसी चाहिए कि आप ये सब चीज़ें बिल्ड कर सको, ये सब चीज़ें बना सको। आपको सेलफोन के साथ साथ लैपटॉप और पीसी जो भी आप कर सकते हो अफोर्ड, लैपटॉप या पीसी आपके पास होना चाहिए, तभी आप इस business को सही से कर सकते हो और आप ईजिली डेवलप कर सकते हो और इस business को स्केल कर सकते हो। Last point, I am doing nine to five job, can I manage? At start you spend time, but after you can hire people for your work. अब फॉर एग्जाम्पल एक बंदा मेरे पास आया, मेरे पास पूछ रहा है मुझसे, सर मैं नाइन टू फाइव जॉब करता हूँ, क्या ये मैं मैनेज कर सकता हूँ? मैंने उसको कहा भाई आपको जब स्टार्ट कर रहे हो ना business, आपको थोड़ा टाइम तो देना पड़ेगा। मैंने उसको एक बहुत खूबसूरत लाइन कही कि मेरे भाई नाइन टू फाइव आप क्या कर रहे हो, इससे सिर्फ आपका घर चलता है, लेकिन आप फाइव टू नाइन क्या कर रहे हो ना, उसके बाद उसका, उससे आपकी जिंदगी बनती है। तो आपने क्या कर रहे हो, आपने थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा स्टार्ट में। आप business को बिल्ड कर रहे हो तो थोड़ा टाइम आपने स्टार्ट में देना पड़ेगा, लेकिन जब आपके पैसे बनना शुरू हो, जब आप पैसे बना रहे हो तो आप कोशिश करो कि अपने बंदे हायर करो अपने काम के लिए। इससे आप बहुत ग्रो कर सकते हो और इससे आप बहुत अपने business को स्केल कर सकते हो। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मेरे पास रेगुलरली स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे, तो मैंने कहा मैं आपको इस वीडियो में जवाब दे दूं और काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि E-commerce के टाइप्स क्या होती हैं, कितनी कितनी टाइप्स होती हैं, कैलकुलेशन कैसे करते हैं, एक एक चीज आपको बताऊंगा, सब चीजें मैं आपको सिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप इस वीडियोस में। अगर आप इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप हर वीडियो को देख रहे हैं ना, without skipping the part of the video, then आप बहुत कुछ इस वीडियो से सीखेंगे। ये मेरा आपसे वादा है। मैं मिलता हूं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।